हेलो दोस्तों, माई ट्रिक्स यूट्यूब चैनल पर आपको फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस video में हम आप लोग के साथ gmail के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक शेयर करेंगे, जिस ट्रिक को इस्तेमाल करके आप अपने ईमेल से किसी को भी password protected, encrypted password protected email send कर पाएंगे। इससे क्या होगा, जब आप किसी को वो password protected email send करेंगे, वो दोस्तों जब वो password डालेगा उसके बाद ही वो ईमेल खोल पाएगा। ऐसा काफ़ी बार होता है कि आपने किसी को मेल सेंड कर दिया और वो मेल दोस्तों दूसरे किसी ने पढ़ लिया। ऐसा हो ही सकता है, कोई इंपॉर्टेंट मेल हो, आप नहीं चाहते कि दूसरा कोई भी उसको पढ़े, तो आप इस टाइप से एक इनक्रिप्टेड password सेट करके उसको आप भेज सकते हैं। तो इससे आपका जो, जो ईमेल है वो सिक्योर रहेगा और दोस्तों वो दूसरा कोई पढ़ भी नहीं पाएगा। तो दोस्तों encrypted password protected email send करने के लिए आपको कोई एक्सटेंशन, कोई थर्ड पार्टी कुछ भी चाहिए नहीं है। आपको सिंपल सा gmail लॉगिन करना है, जैसे कि अभी हम लोगों ने किया है। उसके बाद आगे का आपको क्या कुछ करना है हम लोग स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो, अगर नहीं लगता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों password protected encrypted email send करने के लिए आपको सिंपल सा जो है ईमेल सेंड करना है। तो आज की डेट में हर किसी को ईमेल सेंड करना आता ही है। अगर आप न्यू हैं, आपको ईमेल सेंड करना नहीं आता है, तो इस video को फॉलो करके आप ईमेल सेंड कैसे करते हैं वो भी सीख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये जो प्लस आइकन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। ये कंप्यूटर लैपटॉप में काम करेगा। अगर आप मोबाइल से करना चाहते हैं तो आप gmail एप्लीकेशन ओपन कर लीजिए, ऊपर आपको थ्री डॉट मिलेगा, सेम ईमेल पर जाइए। उसके बाद आपको कैसे ईमेल सेंड करना है सेम टू सेम ही है, ठीक है। तो अभी हमको कंप्यूटर में दिखा रहे हैं, मोबाइल में भी सेम है। तो आपको प्लस आइकन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने ईमेल का जो है न्यू ईमेल मैसेज बॉक्स खुल जाएगा। टू बॉक्स में आपको वो आ, बंदा का ईमेल आईडी लिखना है जिसको आप ईमेल सेंड करना चाहते हैं। सब्जेक्ट में सब्जेक्ट, उसके बाद आपको जो है जो कुछ भी आप लिखना चाहते हैं, फोटो अटैच, फाइल अटैच, कुछ भी आप करना चाहते हैं वो आप इधर लिख सकते हैं। तो मैं इधर से एक बंदे का ईमेल एड्रेस टाइप कर लेता हूँ। ईमेल एड्रेस टाइप करने के बाद सब्जेक्ट में हम लोग हेलो लिख देते हैं। उसके बाद हाई, ये password password protected email है, ठीक है, मैं ये लिख दिया। अब दोस्तों आपको इधर एक जो है नीचे एक बटन मिलेगा, ठीक है, नीचे आपको एक बटन मिलेगा। ये जो आप देख सकते हैं जो कॉन्फिडेंशियल मोड है, इसको आपको ओपन करना है। इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। इसके ऊपर आपको क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं इधर आपका जो है नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है एसएमएस पास कोड, ठीक है। तो यही ऑप्शन है, ठीक है। तो इसी ऑप्शन को आज हम यूज़ करेंगे। ऊपर आपका जो है दोस्तों एक एक्सपायर का डेट भी है। अगर आप चाहते हैं कि ये ईमेल जो आप सेंड कर रहे हैं ये इस टाइम के अंदर ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाए, डिलीट हो जाए, ये सब कुछ ऐसा अगर आप चाहते हैं तो आप इधर से जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल तो हम सीखेंगे कि password कैसे लगाते हैं। तो एसएमएस passcode आप चूज कर लेंगे। बेसिकली ये जो फीचर है ये दोस्तों ओटीपी का टाइप का काम करेगा, ऑन टाइम password की तरह काम करेगा। मतलब जिसको आप ईमेल सेंड करेंगे उसका उसका फ़ोन नंबर आपको ऐड कर देना होगा। जब भी वो बंदा वो ईमेल ओपन करेगा तो उसके मोबाइल में एक ओटीपी जाएगा, उसको डालकर ही वो ईमेल को ओपन कर पाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सिंपल सा भी आपको सेव बटन पर क्लिक कर देना है। सेव बटन पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं ये जो है कॉन्टैक्ट एक्सपायर होगा, ये कंटेंट जो है एक कंटेंट एक्सपायर होगा फेब जो है बाईस को, ठीक है, ये लिखा हुआ है। तो अभी पंद्रह है, ये सात दिन के अंदर ही एक्सपायर हो जाएगा। तो ये डेमो है, आप डेट बढ़ा भी सकते हैं, ठीक है, छोटा कम कम भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको सेंड बटन पर क्लिक कर देना है। सेंड बटन पर क्लिक करने के बाद आपको इधर एक जो है कॉन्फर्म फ़ोन नंबर बता रहा है। तो आप उस बंदे का फ़ोन नंबर टाइप कर देंगे जो जिसको आप मेल सेंड कर रहे हैं, ताकि वही बंदा इस ईमेल को ओपन कर पाए। उसके मोबाइल में जब ओटीपी जाएगा तब वो ओटीपी से ही आप वो मेल को खुल पाएगा। तो मैं फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। फ़ोन नंबर डालने के बाद आपको सेंड बटन पर क्लिक कर देना है। मेल सेंड हो चुका है। अब चलिए उसी ईमेल पर जाते हैं। तो आप देख सकते हैं ऊपर एक मेल आ चुका है, हेलो से मैसेज है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो आ, मेल है ये बता रहा है वेरीफाई जो है आइडेंटिफाई, मतलब मुझे वेरीफाई करने को बोल रहा है। जो मैंने फ़ोन नंबर दिया था वो फ़ोन नंबर का जो टू डिजिट है वो शो हो रहा है। तो जिसका नंबर आपने दिया था और जिसको मेल भेजा था उसी के फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। तो सेंड password passcode पर क्लिक करना है। सेंड passcode पर क्लिक करते ही उसी नंबर पर एक passcode जाएगा। तो passcode आ गया है, मेरा जो password है ये है। तो passcode डालने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते आप देखेंगे इस जगह वो मैसेज शो होगा जो हम लोगों ने लिखा था, हाई ये password protected email है ये, या फिर दूसरा कोई कुछ भी लिखा होगा, कोई फाइल होगा तो वो आप देख पाएंगे, डाउनलोड कर पाएंगे। तो यही था दोस्तों password protected या फिर एनक्रिप्टेड मेल सेंड करने का तरीका जो gmail के अंदर पहले से ही है। अगर आपको पहले से पता नहीं था तो आपने सीख लिया है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, thanks.